हाई आज हम बात करेंगे एक concept के ऊपर यह concept है और आपको एक्जिशन कर रहे हैं या कोई reception पर मिलने के लिए आया है तो आप यह वाला प्रोडक्ट यूज कर सकते हैं करता है आपके पास विजिटर्स और क्लाइंट्स का डिटा रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए साथ की साथ जैसे आप एंटरी पंच करते हैं आपमेटिकली सिस्टम वाट्सप और इमेल विद कंपनी प्रोफाल और केटलोग सेंड करते था है तो दी कस्टमर्स और वीजिटर्स मॉबाइल नंबर और इमील इड इसका रिमोलाइफ करके दिखते है तो सब्सक्राइब नाम सेलेक्टर दिया अभी मैं बेसिकली अपन कर सकते हैं च्लाइंट का कोई visiting card आया है है और आप एंटर कर सकते हैं साथ के साथ आप उसके आप साथ सेलफी भी ले सकते हैं आप अज अन्टरी पुछ रहा हूं जिसमें हम दिखाएंगे कि हमने केटलॉग डाला है या सब्सक्राइब करता हूँ तो मुझे इमेल जिस जो मैं डिटा पंच करता हूँ तो मुझे इस सिस्टम बता देगा कि आप डिटा पंच कर रहे हैं आपको वेरिफाय करना है कर सब्सक्राइब करना है आपको अपके पास प्र wegen कर बाते हैं नाम आते ही कंपरिने होई भर दे कंपरिमुंअरे में इसे जा बीञत्रब कर ट कि दिया भर्यांट तो इस तरह का WhatsApp आटोमाटिकली शूट हो जाता है तो दी क्लाइंट तो ड्रीक कंपनी का कैटलोग उपन हो जाएगा इसमें तो आप नहीं देखा कि एक ही कैटलोग जाता है बाट बहुत से किसस में क्या होता है कि अगर कोई क्लाइंट आया हुआ है और आप पांच प्रोडुक्स में डील करते हैं, for example, आप डील करते हैं, cycle में, tricycle में और bicycle में, so basically cycle होगा बड़े लेबल का, tricycle और bicycle होगा, जो child होते हैं उनके लिए, तो अगर वो client आया हुआ है, वो कहता है कि मैं basically tricycle में interested हूँ, मुझे tricycle के products देखने हैं, तो आप जब form से fill करते हैं कि category, interested category क्या है, so for example, अगर मैं हम पर जलता हूँ और मैं आपको form दिखाता हूँ, तो इस form में ही हम option आपको और add करके देदेंगे, that category या interested in, तो suppose उसने interested in select किया, तो उस पर जो product में हम deal करते हैं, वो products के list दिखरी होगी, drop down पर select करेंगे, submit करेंगे, तो उस product का, particularly उस product का ही, जो catalog होगा, वो visitor के mobile पे और email ID पे attach होके जाएगा, आपको manually कुछ नहीं करना है, तो like मैं आप आप बाशलता हूँ, आपको emails में आगा हूँ, इमेल में, किस तरह का email shoot हुआ है, किस तरह का WhatsApp shoot हुआ है, तो मैं आपको WhatsApp दिखा दिखा दिया, आपको email दिखा रहा हूँ, तो इस तरह का subject shoot रहता है, पदरशनी में आने के दिने बाद, आप इसको अपने according चेंज कर सकते हैं, और यह content रहता है, जब आपने नेम पंच गयता हूँ, उसी नेम से email जाएगा, अपना logo आप चेंज कर सकते हैं, according to the client, तो इस तरह का एक language जा रहा है, आपको YouTube channel का link है, नीचे से हैं वो catalog है, तो basically जो भी visitors होंगे, आपके आपे विजिट कर रहे हैं, या अगर आप कहीं जाते हैं, अगर in between multiple clients मिल जाते हैं, आपका sales executive जाता है, market में, नए clients मिल जाते हैं, तो आप इस system का use कर सकते हो, आपके पास data back-end में store हो जाता है, और आप इस data का use आया कर सकते हो, leads को convert करने के लिए, So guys, I hope you like the video, I hope you like the concept, if you like, please do subscribe my YouTube channel as well.